हाँ जी बालको, सुप्रभात, नमस्कार, राम राम, प्रणाम, कैसे हाल चाल? प्लानिंग हो गई, अब बात करते हैं ऑर्गेनाइज करने की। हमने दिमाग में सब कुछ बिठा लिया है, अपनी सोच में गोल सेट कर लिया, अब ऑर्गेनाइज करते हैं। ऑर्गेनाइजिंग का सिंपल भाषा में क्या मतलब है? ऑर्गेनाइजिंग का मतलब है सब कुछ को arranging everything in orderly form, ताकि हम उससे मोस्ट एफिशिएंट यूज निकाल सकें। ठीक है, इसकी शुरुआत करते हैं प्रोसेस से। तो ऑर्गेनाइजिंग प्रोसेस का पहला पार्ट कैसे शुरू होता है? ऑर्गेनाइजिंग प्रोसेस, आइडेंटिफाई करो काम कितना है और उसको डिवाइड कर दो। ठीक है, तो पॉइंट वन है identification division of work. Total काम देखो, उसको छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दो और हर टुकड़े को जॉब दे दो। और तुम्हारे सामने बहुत सारी जॉबें खुली पड़ी हैं। तो पॉइंट नंबर टू आता है grouping the job and departmentalisation. Jobs को ग्रुप कर दो, सिमिलर सिमिलर जॉब तू जा, सिमिलर सिमिलर जॉब तू जा, और उनके हिसाब से डिपार्टमेंट लगा दो। ये कैसे कर सकते हैं सर? दो तरीके के होते हैं, या तो आप जॉब को डिपेंड करो उनके फंक्शन के ऊपर कि प्रोडक्शन वाली सारी जॉब एक तरफ, सेल्स वाली सारी जॉब एक तरफ, या फिर डिविजनल डिपार्टमेंटलाइजेशन करो, यानी कि अरे ये यूट्यूब का प्रोडक्शन एक तरफ अलग हो, यूट्यूब प्रोडक्शन अलग, यूट्यूब सेल्स भी उसी तरफ, यूट्यूब मार्केटिंग भी उस तरफ, अच्छा एप्लीकेशन तू पूरा इस तरफ जा, यानी कि जहां पर हम लोगों ने प्रोडक्ट स्पेसिफिक ले गए तो उसको डिपार्टमेंटलाइजेशन बोलते हैं, डिविजनल वाला, और अगर फंक्शन के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो फंक्शन वाला। ठीक है, तो तीसरा काम आता है, अब दे तो दिया सबको अलग अलग डिपार्टमेंट बना दिए, तीसरा काम है assignment of duties. Duties provide कराना कि भाई ये इसके अंडर होगा, इसका काम ये होगा, ये एडिट करेगा, इधर में ये निकालेगा, ये निकालेगा, ये निकालेगा, ड्यूटीज असाइन करना। और ये सब करने के बाद कौन किसको रिपोर्ट करेगा, हर व्यक्ति मेरे पास तो आएगा नहीं। तो पॉइंट नंबर फोर है एस्टेब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप, कि कौन किसको ऑर्डर देगा और कौन किससे ऑर्डर लेगा। अब भाई ये पूरा चार्ट बनाना, देखो ऑर्गेनाइजेशन सिंपल भाषा में ढांचा बना देना पूरी ऑर्गेनाइजेशन का जरूरी क्यों है? अगर आप ये करते हो तो स्पेशलाइजेशन आता है, क्योंकि हर आदमी को पता रहता है उसको क्या करना है, कितना करना है, क्यों करना है, किस लिए करना है, और उसको जॉब भी उसी हिसाब से मिलती है। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज तो ऑटोमेटिकली हर जगह अपन पुट ऑन कर ही सकते हैं, नहीं। तीसरा है रोल क्लियरिटी, क्योंकि भाई असाइनमेंट ऑफ ड्यूटीज हो गई तो ऑटोमेटिकली आपका रोल क्लियर है कि आपको इतना काम करना है, ये करना है, इसलिए करना है। नेक्स्ट, एडमिनिस्ट्रेशन करने में मदद मिलता है, क्योंकि आपने डिपार्टमेंट अलग अलग बना दिए तो उसको देखना, उसको संभालना ईजी हो जाता है। चेंज को आप इजीली अडॉप्ट कर सकते हो, क्यों कर सकते हो साहब? सिंपल सी बात है, आपकी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो डायनेमिक हो चुकी है। अब जिस डिपार्टमेंट में चेंज करना है सिर्फ उसको बदलो, बाकी सबको हटा दो। नेक्स्ट है आपके पर्सनल का डेवलपमेंट होगा, आप जो बंदा काम कर रहा है उसका डेवलपमेंट ऑटोमेटिकली होगा, क्योंकि उसको उसकी नौकरी उसकी स्किल और एबिलिटी के हिसाब से मिली हुई है। बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर की, इस ढांचे की। तो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर मतलब वो पूरा फ्रेमवर्क, ये हेड है, इसके नीचे तीन डंडे, इसके नीचे दो डंडे, इसके नीचे तीन डंडे, ये है। तो भाई कितने प्रकार के होते हैं? दो तो अपन ने पढ़ लिए हैं, उनको रिपीट कर लेते हैं एक बार, फंक्शनल और डिविजनल। फंक्शनल का मतलब जब आप ढांचा बनाते हो ये देखते हुए कि काम क्या है और हर प्रकार के काम को एक ही डिपार्टमेंट में डाल देते हो, उसको हम कहते हैं फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। ठीक है, इसके फायदे क्या है? सुपरविजन इजी होता है, सारे प्रोडक्शन कर रहे हैं, सारे सेल्स कर रहे हैं, सारे मार्केटिंग कर रहे हैं, सारे एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं। स्पेशलाइजेशन आता है, और यूट्यूब प्रोडक्शन Unacademy प्रोडक्शन, ये सब एक ही तरफ है, तो इससे सीख ले, तो इससे सीख ले, ठीक है जी। कोऑर्डिनेशन ईजी हो जाता है और ओवरलैपिंग नहीं होती है, ठीक है जी। नुकसान बहुत सारे हैं। नुकसान क्या है, कॉमन गोल भूल जाते हैं, जो प्रोडक्शन करने में लग गया सेल्स हो नहीं रही इधर बैठ के, ठीक है। कोऑर्डिनेशन का जो लेवल है ना वो थोड़े धीरे कम होते जाता है, क्योंकि प्रोडक्शन वाले को सेल्स से कोई लेना देना नहीं, वो आपस में ही लड़ मर रहे। फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, प्रोडक्शन वाला मार्केटिंग में नहीं जा सकता, मार्केटिंग वाला सेल्स में नहीं जा सकता। अकाउंटेबिलिटी जज नहीं कर सकते, मतलब किसकी गलती है, वो बोलेगा सब मेरी क्या गलती, मैंने तो बना दिया, सेल्स बोलेगा इसने गलत बनाया, ठीक है। दूसरा आता है इसका अपोजिट डिविजनल स्ट्रक्चर। जब ऑर्गेनाइजेशन बड़ी हो जाती है और ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे प्रोडक्ट्स आ जाते हैं तो प्रोडक्ट स्पेसिफिक स्ट्रक्चर बना देते हैं। यूट्यूब यूट्यूब सब इसी में, सेल्स मार्केटिंग डिपार्टमेंट सब इसी के अंदर हो गए। फायदा क्या है? फायदा ये है, अब पता लगता है भाई यूट्यूब डाउन जा रहा है तो इसी डिपार्टमेंट की गलती है, Unacademy डाउन जा रहा है इसी डिपार्टमेंट की गलती है। डिसीजन मेकिंग इजी हो जाता है, यूट्यूब पे कुछ चेंज करना है चल कर ले, इसको कोई लेना देना नहीं है, no inter relation. Specialisation bring कर लेता है, साथ साथ में एक्सपेंशन करना है, नया डिपार्टमेंट ऑन करना है तो बाकी को छेड़ना नहीं पड़ेगा, तो अलग से हो जाएगा। नुकसान क्या है, आप प्रोडक्ट स्पेसिफिक चले जाते हो, एक बंदा एक ही चीज के ऊपर दिमाग लगा रहा है, उसको इससे मतलब नहीं है, ठीक है, जबकि सब कुछ एक ही के अंदर है ना। कॉन्फ्लिक्ट एंड एलोकेशन रिसोर्स, सब यूट्यूब वाले कमरे में तो आपने एसी लगाया, Unacademy वाले में लगाया ही नहीं, या फिर एप्लीकेशन वाले पे लगाया ही नहीं। कहाँ पर क्या डिपेंड करता है? देखो फंक्शनल तब यूज करना है जब आप एक ही तरीके का प्रोडक्ट बना रहे हो और ज़्यादा बड़ी ऑर्गेनाइजेशन नहीं हुई है। डिविजनल जब आप बहुत सारे तरीके के प्रोडक्ट बना रहे हो, ठीक है जी। इसके बाद आता है आपका delegation of authority. Sir delegation of authority का मतलब समझाओ। देखो डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी सिंपल भाषा में अगर आपसे पूछें तो इसका मतलब होता है कि जब मेरे पास बहुत सारा काम आ गया तो मैं सारा काम एक साथ नहीं कर सकता, तो मैं क्या करता हूं, अपना बेसिक रूटीन वर्क दो चार, अरे तू मेरे काम का इधर आ जा, तू ले जाना यार, ठीक है, तुझे आता है क्या ये वाला, ये कर लेना यार, यानी कि वो काम जो मैं दूसरों को दे सकता हूं मैं दे देता हूं, सबको नहीं, कुछ मेरे विश्वासु आदमियों को। इसके अंदर तीन चीजें आती हैं, responsibility, authority and accountability. Responsibility मतलब काम तुझे करना है, अथॉरिटी मतलब तू ये ताला खोल सकता है, मैं तेरे को अथॉरिटी देता हूँ, चाबी तेरे को दे रहा हूँ, तुझे सुबह आके पानी भरना है, इसके लिए मैं पानी के नल का लॉक तुझे दे जाऊंगा, तो ये अथॉरिटी मिली, क्या चाबी, रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली, क्या काम करना है। और अकाउंटेबिलिटी, यानी कि अगर नहीं हुआ ना तो तेरे को तो गालियां पड़ेंगी, तेरे साथ साथ मेरे को भी पड़ रही होंगी। क्यों जरूरी है सर ये करना? देखो डेलीगेशन करने के फायदे क्या है, कोऑर्डिनेशन ईजी हो जाता है क्योंकि मैं कुछ ही लोगों को मैंने दिया है, ठीक है। एम्प्लॉयज का डेवलपमेंट हो जाता है, उनको लगता है यार मेरे को मैनेजर वाला काम मिल रहा है, फ्यूचर मैनेजर बन जाते हैं क्योंकि उनको भी समझ में आता है यार इतने सारे काम करने पड़ते हैं, मैं मैनेजमेंट करने में ईजी हो जाएगा, मुझे छोटे मोटे कामों में दिमाग नहीं लगाना, मुझे कोर काम ही करना है, ऑर्गेनाइजेशन ग्रोथ ऑटोमेटिकली हो जाएगी। अच्छा, इसी का एक दूसरा पार्ट आता है जिसको हम कहते हैं सेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन। सेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि सारी ताकत मैंने अपने हाथ में रखी, मैं किसी को कुछ भी नहीं दूंगा। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है कि मैंने ताकत को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया सब में इवनली। देखो कंफ्यूज नहीं होना है, डेलीगेशन डिसेंट्रलाइजेशन दोनों अलग है। डेलीगेशन का मतलब होता है इंटू टू, डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब इंटू मैनी। तो डिसेंट्रलाइजेशन में सबको ताकत मिलती है, जबकि डेलीगेशन में मैं जो मेरे विश्वासु आदमी है उनको ही काम करता हूँ। ऑर्गेनाइजेशन जो है ना वो कंप्लीटली सेंट्रलाइज डिसेंट्रलाइज नहीं होनी चाहिए, बीच का होना चाहिए। डिसेंट्रलाइजेशन जरूरी होता है, क्यों होता है? अगर आपने ताकत सबको दे दी तो हर व्यक्ति अपनी ताकत के हिसाब से काम कर सकता है, ठीक है। ग्रोथ पाथ ईजी हो जाता है, भविष्य में मैनेजर बन जाते हैं।
इसके बाद अगर दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करें तो वो आती है आपकी फॉर्मल और इनफॉर्मल। देखो भाई सिंपल है, बहुत ईजी है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना इसमें। अगर फॉर्मल इनफॉर्मल के बारे में बात करें, फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर वो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर जिसमें सारे ही काम ही काम कर रहे हैं, मतलब कोई घर गृहस्थी की बात ही नहीं कर रहा है कोई भी, सब सर मैम करके बात कर रहे हैं और सारे के सारे सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट जो है बात कर रहे हैं। इससे क्या होगा सर? इससे सब कुछ सिस्टमैटिक वे में होगा, कोई डुप्लीकेशन नहीं होगा, यूनिटी ऑफ कमांड होगा, सिर्फ काम की बातें होंगी, काम प्रॉपर होगा, ऑर्गेनाइजेशन का बिहेवियर बिल्कुल directed towards the achievement of organisation goal होगा। पर ऐसा सिर्फ कहने में होगा। नुकसान क्या होता है? देखो ऐसा होने से ना ऑर्गेनाइजेशन थोड़े से बोर हो जाते हैं, क्योंकि यार सिर्फ काम ही काम करवा रहे हो हमसे। सेकंड है, जो आपने देखा है बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन नए चेंजेस नहीं ला पाती, वो इसलिए नहीं ला पाती क्योंकि वो फॉर्मल है। तो भाई नए चेंजेस लाने के लिए कौन किसको बोलेगा, इतने सारे प्रोसीजर हैं, बदलाव करते करते दो साल तीन साल निकल ही जाएंगे। ठीक है, ह्यूमन रिलेशनशिप कभी डेवलप ही नहीं होती, ये अड़ोसी पड़ोसी साथ में कौन काम कर रहा पता ही नहीं चल रहा, तीन दिन में बोर हो गया। ठीक है, इसके लिए दूसरी ऑर्गेनाइजेशन बनती है जिसको हम कहते हैं इनफॉर्मल। इनफॉर्मल का मतलब है चिल मैन, गरगस्ती की बातें करनी ज़्यादातर। ठीक है, सोशल रिलेशनशिप बिल्डअप करनी है, रात को जाके पार्टी करेंगे, सुबह लेट आएंगे और आके ही बॉस की बुराई करेंगे। ये है इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन, जहाँ पे दोस्ती यारी में चल रहा है। जितने भी स्टार्टअप वगैरह काम करते हैं स्टार्टिंग में सारे इनफॉर्मल होते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि सारे के सारे लोग जो है ना वो उनसे क्लियर और एग्जैक्ट रिस्पॉन्ड या फीडबैक प्रोवाइड करें। इसके फायदे क्या है, आपको एग्जैक्ट राइट फीडबैक मिलता है, सोशल नीड तो मेंबर खुश होते हैं, सब लोग आपस में हंस मिल के रहते हैं तो काम बढ़िया हो जाता है। ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव पूरे हो जाते हैं क्योंकि आप लोग सब मिलकर काम कर रहे हो। नुकसान है, रूमर्स बहुत जल्दी फैल जाते हैं। अब आप अपने बॉस से आराम से बात कर सकते हो, तो अरे बॉस आपको पता है क्या, ये ना ऐसे चल रहा है इनका, हाँ तो ये क्या है, रूमर्स बहुत जल्दी फैल जाते हैं, चेंज लाने मुश्किल हो जाता है। अब आपका दोस्त ही है आपका एम्प्लॉय, तो आप उसको बोल ही नहीं सकते यार नहीं यार तेरी सैलरी कम करूंगा यार, नहीं यार अभी दो महीने यार तू दूसरी चीज़ कर यार, तू संग से नहीं कर रहा, नहीं बोल पाएंगे। नेक्स्ट चीज ये है कि अब जो है ना नया बंदा जो आ रहा है ना उसको आपके साथ घुल मिल के रहना पड़ेगा, क्योंकि वो नहीं रहेगा तो सब उसको काट खाएंगे, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन कंप्लीटली इनफॉर्मल है। तो देखो ऑर्गेनाइजेशन पूरी फॉर्मल हो तो भी नहीं चलेगा, कंप्लीटली इनफॉर्मल हो तो भी नहीं चलेगा, दोनों का मिक्स रखोगे तो बढ़िया चलेगा। जहां फॉर्मल बीच बीच में इनफॉर्मल ये रखो, बढ़िया ऑर्गेनाइजेशन चलेगी। ठीक है, जैसे कि इस वीडियो पर लाइक का नंबर भी बहुत ज्यादा बढ़ना चाहिए। मिलता है आप लोगों से अगली वीडियो के साथ, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो जरूर बताएं। चैप्टर आपका समाप्त हो गया, थोड़ा सा बड़ा चैप्टर तो सात मिनट के आसपास वीडियो चली गई है, पर I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। Keep on watching.